सतना जिले के रामपूर बागिलान थाना शेतर में विगद वर्षों में लूट की घटनाए बढ़ी हैं जिससे किसान, व्यापारी और आम जन्मानस लूट रहा है लेकिन पुलिस प्रिशासन ने अभी तक कोई ठोस कायरवाही अपराधियों के विरुद्ध नहीं की है अब राधियों में पुलिस प्रिशासन का खौफ नहीं है तभी तो कुछ दिन पूर्व इंडियन बैंक से बेरिहा निवासी दो किसानों के बैग से एक लाग चालीस हजार रुपे चोड़ी कर लिए गए थे जनवरी महीने में देवरा में आठ लाक गहनों की लूट हुई थी बदमाश हत्यारों से लेस थे लेकिन पुलिस प्रिशासन ने अभी तक कोई कायरवाही नहीं की इन तमाम समस्याओं को लेकर भारती जनशक्ती चेतना पार्टी ने रामपूर भगिलान S.D.M. को ग्यापन सुपा बल्दाओ मंदर से एक रैली प्रारम हुई रैली का नेतरत विधान सबब प्रत्याशी लवकेश सिंग के द्वारा किया गया इसानी लोगों ने बताये कि रामपूर भगिलान थाने के सामने नशे का अवैद व्यापार होता है लेकिन पुलिस प्रशासन ने अब तक कोई कायरवाही नहीं की जिससे गाओं के छोटे बच्चे और युवा नशे की जद में आ रहे हैं गयापन के मात्यम से लोगों ने पुलिस प्रशासन की कायरव प्रणाली में सुधार और अपराद में लगाम लगाने की मांगी है दुकानों से सोने चादी आभूसर रुपटे जा रहे हैं लेकिन इस तरह की घट्नाओं में अब तक पुलिस प्रशासन ने किसी भी अपरादी को नहीं पकड़ा है जिसके विरोज में भार्ती सक्रिचेटना पार्टी एवन भवती मारो कल्यारतन दठन और विवागी अधिकारी महादय को ग्यापल सोब को पुलिस प्रशासन का विरोज किया जाएगा